श्रीमद्भगवद् गीता अध्याय 2 श्लोक 59। विषया विनिवर्तन्ते निराहारस्य देहिनः रसवर्जम रसोप्यस्य परम दृष्ट्वा निवर्तते। इस श्लोक का भावार्थ है, इंद्रियों द्वारा विषयों को ग्रहण न करने वाले पुरुष के भी केवल विषय तो निवृत्त हो जाते हैं, परंतु उनमें रहने वाली आसक्ति निवृत्त नहीं होती। देहधारी जीव इंद्रिय भोग से भले ही निवृत्त हो जाए पर उसमें इंद्रिय भोगों की इच्छा बनी रहती है। इस स्थितप्रज्ञ पुरुष की तो आसक्ति भी परमात्मा का साक्षात्कार करके निवृत्त हो जाती है। सान ईश्वर सर्वानंदमय है। जब आत्मा को ईश्वर की प्राप्ति हो जाती है तो वह आनंद से तृप्त हो जाती है। फिर व्यक्ति में स्वाभाविक रूप से निम्न कामुक सुखों के प्रति वैराग्य विकसित हो जाता है। भक्ति से आने वाली यह वैराग्य दृढ़ और अटल है। वर्ड बाय वर्ड मीनिंग। विषया इंद्रिय विषय, विनिवर्तन्ते रोकना, निराहारस्य स्वयं को दूर रखने का अभ्यास, देहिन देहधारी जीव के लिए, रसवर्जम भोग का त्याग करना, रस भोग विलास, अपि यद्यपि, अस्य उसका, परम सर्वोत्तम, दृष्टा अनुभव होने पर, निवर्तते वह समाप्त हो जाता है।